कि नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का एक बर फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर दुस्त मेरे पास यह रियल मी अधिशी थी मॉडल है जिसका मॉडल नंबर है आरम एक्स दोहजार सकताइस उस्तों इसमेश मोबाल हम आन करते है तो यहां पर मैसेज पताता है डिया मेरेटी का रप्सान यूवर डिवैस इस कर अप्डेट पताता है तो यह आप देख सकते हैं आन करके आपको दिखा रहा ही ही कि एडिके हैं यहां पर मैसेज दिखाया रहा है तो सबसे पहले दोस्तों हम इसका अपडेट जो हता है वह हमें को ढूड़ना है तो यहां पर दिख सकते हैं दोस्तों यहां पर यहां पर दोस्तों आर्मेक्स 2020 दिखा रहा है लेकिन यह नंबर वाला फाइल काम कर लेता है लेकिन दोजर सत्ताइस में भी काम कर लेता है दोनों में एक ही लगता है तो यहां पर में सीमपल डाउड़ पर क्लिक करना है इसके बाद दोस्तों डाउंलोड हो जाएंगा स्टार्ट अगर आप चाहते हैं कि आपको डानलोड पर जाना पड़ेंगा उसके बाद यहां पर राइड क्लिक करके आपको जो नीचे सबसे उप्सीन दीका रहा है इसके पर क्लिक कर देना आ तो आपको जो है आई टीम की उपर ट्रांसफर हो जाएंगा और डाउनलोड स्टार्ट हो जाएंगा आई डियम से कि मैंने पहले सी डाउलोड करके रख चुका हूं तो आपको एज़डी काड में उसे कॉफी कर लेना है तो दोस्तों यह मोबाइल अभी अपने आप आफ रहा है तो इसमें आपको एज़डी काड लगा लेना है मिनिमाम आठ जीबी या फिर सोला जीबी का एज़डी काड लगाना है इसमें उसमें आपकी जो फाइल होती है उसे कॉफी कर लेना है उसके बाद वालूम डाउन और पावर बटन को प्रेस करके रखना है थोड़ी दर होल्ड करना है उसे हमारा जो मोबाइल है वह रिकॉरी मोट पे बूट हो जाएंगा यहां पर इंग्लीज पर क्लिक करना उसके बाद दोस्तों हमें इंस्टाल फ्रॉम स्टोरेज के उपर जाना है उसके बाद फ्रॉम एजडी कार्ड आप देख सकते हैं आरमेक्स 2020 दिखा रहा है उसके वर हमें क्लिक कर देना पावर बटन को प्रेस करके और हमारा जो मोबाइल है उसका अपडेट स्टार्ट हो जाएंगा अब दुस्तों इस मोबाइल में जब मेरे पास मोबाइल आया तो यह मैसेज दिखा रहा था डिवाइस उसके बाद भाद लोगों के उपर रूक रहा था आगे नहीं बढ़ रहा था नाई बंद हो रहा था लोगों पे रुका हुआ था और मैसेज दिखा रहा था तो मैंने दुस्तो इसे रिकोर इमोट पे लेके गया रिकोर इमोट पे ले जाने के लिए पावर बटन और वालूम प्लस वालूम डाउन दोनों को प्रेस करके होल्ड रखना है उसके बाद जैसे ही मोबाइल आफ हो जाएंगा तो वालूम प्लस बटन जो उसे छोड़ देना है और वालूम डाउन और पावर को प्रेस करके रखना है कंटीनियू जब तक कि मोबाल आन नहीं होता जैसी मोबाल आन हो जाएंगा तो पावर बटन को छोड़ देना है और डाउन बटन को वालूम डान बटन को प्रेस करके रखना है तो आपका जो मोबाइल है रिकवरी मोट पे चला जाएंगा अगर कोई भी एगर हैंग लोगो वाले मोबाल जैसे होते हैं जो मोबाइल आफ नहीं होपाते तो उस कंडिशन में आपको वालूम डाउन वालूम प्लस दोनों को प्रेस करके रखना है उस का जो भी मॉडल है उसका OTA फाइल डाउलोड करके HD कार्ड में कॉफी करें उसके बाद कि आप पूरा रिकोरी के जर्ये उसे फ्लैस कर सकते हैं मुबाइल के 99 परसेंट चांसे होते हैं रिपेर होने के दोस्तों इसे कंप्लिट अपडेट होने में पास से 10 मिनट लगते हैं और आपको मैं फिर से बता रहा हूँ अगर कोई मोबाइल अगर लोगों की उपर रुका हुआ है रियल मी का या फिर उपो का तो इसी कंडिशन में आपको वालूम डाउन और वालूम आपको प्रेस करक करना इसके बंद्व के और तो इसके बाध आपको वालूम आपकि बटन जो होती है। उसे छोड़ेना है और और वालूम डाउन को प्रेस करके रखना है और पावर के वह cyn Contrary रखना है उसके बाद यहाले ममबाइल आम हो ज्याएंगा तो आपको मुदाइंगा चला जाएंगा अगर आपके पास कोई मुबाइल है जिसे आप रिपेर करना चाहते और वो आपके एरिया में रिपेर नहीं हो रहा है तो अब मेरी शॉप में भीच सकते अधरेस आपको डिस्क्रिप्सिल में मिल जाएंगा कि मैं आपके मोबाल को रिपेर करने की कोशिश करूंगा तो तो दूस्तों मोबाल कम्प्लिट अपडेट हो चुका है अब यहां पर हम रिबूट करेंगे यहां पर रोके करेंगे कि अब हम रिबूट करने वाले मोबाल को मोबाल आन होने वाला भी देखते हैं मोबाल का प्रॉबलम निकला है नहीं निकला तो यह हैं ए magic ali पहले mean जो कर रहा था डिवाइस का उप्रेट का मगर इसमें म Tabii भी भी प्रॉब्लम माल यह मोबाईल अभी अर्यश्टार्ट हो रहा है है अब देख सकते मोबाईल इस्टारट हो रहा है तो अर्शी कंडिशन में हमें अब इसका वालूम डाउन बटन जो है उसे प्रेस्ट करके रखना है अब देख से जिस तरह से मैं कर रहा हूँ इसी आपको करना है अब यह मोबाल जोस्तो रिको रिमोट पे बूट होने वाला है अब देख सकते हैं रिको रिमोट पे फिर से चला गया अब दोस्तों यहां पे हम वाइब डाटा करेंगे यहां पी जो आपी जो पासवर्ड दिखा रहा है वेरिपिक्शन पासवर्ड उसे में डायल करना है उसके बाद हम यहां पे वाइब ड़ा करेंगे अब रिबूट करेंगे अब देखते हैं इसका प्रोब्लम नहीं निकला या नहीं निकला भी पता लग जाएंगा अभी मैंने कोई कि नई दबाए फिर भी यह ऑटोमीटिक रिपूट हुआ हैं फिर बीसे रिक रिपोट हुआ हैं फिर से रीक रिमोट पे तो इस बार अभी यहां पे दिख सकते हैं आप हम ऐसे दिखरा सिस्टेम एरर करके तो हम फिर से वाइब डेटा के उपर जाएंगे कि वहावे फिर से जो कोड उपर लिखा हुआ है वो ड्याल करना है हमें और अब हम फॉर्मेट डेटा करेंगे कि दूस्तों फॉर्मेट कंप्लेट हो जुगा है अब हम रिबूट करेंगे मोबाइल का देखते हैं इसका प्रॉब्लम निकला ने निकला तो यह दूस्तों मॉबाइल आन हो चुका है आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से रिपेर किया है अगर ओटी अपडेट करने के बाद भी अगर लोगों पर रखूरा है या फिर रिष्टार्ट हो रहा है तो आप फिर से रिकॉरी में जाके उसे फॉर्मेट कर सकते हैं वा प्रब्लम निकल जाता है फिर भी अगर प्रब्लम नहीं निकला तो फिर आपको MSM टूल से फ्लैस करना पड़ेंगा है अगर ऑटीएफ फाइल से अगर प्रब्लम नहीं निकलती तब कि इस मोबाल को कंप्लीट अन होने के लिए दो से तीन में टाइम लगने वाला है कि अगर दोस्ते मोबाल कंप्लीट अन हो चुका है यहां पर मैं आई में नंबर चेक करता हूं तो आई में नंबर भी ठीक टाग रहता है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कर देना और आप ऐसा कुछ नया सीखना चाहते है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के साथ तब तक के जैहीन दोस्तों